बिहार के सरकारी स्कूल में कक्षा वन से बारहवीं तक के पढ़ने वाले सभी छात्र छात्राओं को जो साइकिल, पोशाक, छात्रवृत्ति या किसी अन्य योजना के राशि का लाभ मिलता है, तो उसको लेकर पहले से जो नियम तय था उस नियम में कुछ बदलाव किया गया है। काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट आया है, उस नियम को समझेंगे। और काफ़ी विद्यार्थियों का नाम मेधा सॉफ्ट में नहीं था या मेधा सॉफ्ट में, क्योंकि आप जानते हैं मेधा सॉफ्ट के आधार पर ही आपके खाते में किसी भी योजना का पैसा भेजा जाएगा, या मेधा सॉफ्ट में आपका नाम गलती था तो वो भी सुधार का डेट आ चुका है। तो के साथ कि मेधा सॉफ्ट में नया नाम एंट्री करने, पीछे जुड़े गए नाम को हटाने और उसमें कोई भी जानकारी गलत है तो उसमें सुधार का भी डेट आया है और काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट है। तो अगर देखिए जानकारी दिया जा रहा है कि कक्षा में पचहत्तर परसेंट हाजिरी वाले बच्चों को ही साइकिल और पोशाक की राशि, मेधा सॉफ्ट पोर्टल पर 30 तक डाटा एंट्री करने का निर्देश। चलिए पहले पूरे खबर को समझते हैं, फिर बात करेंगे कि इस खबर से आपको क्या समझना है। जानकारी दिया गया है कि राज्य के सरकारी स्कूलों में कक्षा वन से बारहवीं कक्षा में पढ़ने वाले दो करोड़ से अधिक छात्र छात्राओं को पोशाक, छात्रवृत्ति और साइकिल योजना की राशि कक्षा में पचहत्तर प्रतिशत हाजिरी के आधार पर मिलेगा। इसके लिए बच्चों के मेधा सॉफ्ट पोर्टल पर तीस सितंबर तक डाटा एंट्री करने का निर्देश दिया गया है। इस संबंध में शिक्षा विभाग के विशेष सचिव सह डीबीटी कोषांग के नोडल अधिकारी मनोज कुमार ने मंगलवार को सभी डीईओ एवं डीपीओ योजना एवं लेखा को पत्र भेजा है। एनआईसी द्वारा विकसित मेधा सॉफ्ट पोर्टल के माध्यम से पीएमएफएस के माध्यम से सीधे लाभुक छात्र छात्राओं के खाते में भेजा जाता है। इसके लिए लाभुकों की डाटा एंट्री और उनका वेरिफिकेशन तथा उनकी पचहत्तर प्रतिशत उपस्थिति के वेरिफिकेशन के लिए एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर तय है। वर्तमान वित्तीय वर्ष 2022 से 23 में स्कूल में पहली से बारहवीं तक के कक्षा में नामांकन पूर्ण हो चुका है। निर्देश के अनुसार प्रधानाध्यापक 30 सितंबर तक डाटा एंट्री पूर्ण कराएंगे। 5 अक्टूबर तक 75 प्रतिशत हाजिरी के अनुसार यस या नो के रूप में छात्र छात्रा को चिन्हित किया जाएगा। उसका प्रिंट मेधा सॉफ्ट से निकालकर उसकी एक प्रति स्कूल में रखी जाएगी। यहाँ पे क्या जानकारी दिया जा रहा है कि देखिए यहाँ पे कक्षा वन से लेकर बारहवीं तक की बात हो रही है। यहाँ पे देख लीजिए पहली से बारहवीं तक कि अगर आप बिहार के किसी भी सरकारी स्कूल में आपका नामांकन है कक्षा वन से बारहवीं तक, अगर आपको साइकिल, पोशाक, छात्रवृत्ति, प्रोत्साहन राशि किसी भी योजना का नाम लेना है तो इसके लिए शर्त है कि मेधा सॉफ्ट में आपका नाम एंट्री होना चाहिए। पीछे विगत दो साल से क्या देखा गया था कि कोविड का दौर चल रहा था चूंकि, तो उस समय अगर आपका नामांकन स्कूल में हो जाता है, आपका स्कूल कॉलेज मेधा सॉफ्ट में आपका नाम जोड़ देगा तो आपके खाते में स्वतः पैसे आता रहता था। लेकिन आपकी पारी चूंकि आप जानते हैं स्कूल कॉलेज परीक्षाएं भी सामान्य रूप से संचालित हो रही है, तो अब हाजिरी का अर्थात कि अटेंडेंस का, यहाँ पे देखिए हाजिरी मतलब अटेंडेंस का, कि अगर आप स्कूल में पचहत्तर परसेंट उपस्थित हुए हैं तभी आपके खाते में साइकिल, पोशाक और छात्रवृत्ति की पैसा भेजा जाएगा। तो पहले भी ये नियम था दो साल पहले, लेकिन कोविड के दौर में इस नियम को खत्म किया गया था, फिर इस नियम को अपना लिया गया। ये एक महत्वपूर्ण बदलाव है जो आपको समझना है कि अब अटेंडेंस जो आपका जरूरी हो गया सेवेंटी फाइव परसेंट।
और दूसरा महत्वपूर्ण जानकारी आपको क्या मिल गया कि 30 सितंबर तक क्लास वन से ट्वेल्व तक किसी भी क्लास में स्टडी आप कर रहे हैं, तो पहले मैं आपको बताया था कि मेधा सॉफ्ट में आपको कैसे नाम देखना है। अगर वहां पे आप नाम देखना है, आपका नाम नहीं जुड़ा है तो 30 सितंबर तक अपने स्कूल कॉलेज में संपर्क करके आप उनसे बोलकर नाम जुड़वा सकते हैं, क्योंकि इस नाम जोड़ना आपकी स्कूल कॉलेज की जिम्मेदारी होता है। तो 30 सितंबर तक नया नाम एंट्री हो जाएगा। और काफ़ी विद्यार्थियों का नाम नया नया अपडेट हुआ है, जिनका नया नया नामांकन हुआ है एक स्कूल से दूसरे स्कूल में जाकर, तो उनका भी तीस तक अपडेट कर देना है, स्कूल कॉलेज को निर्देश दिया गया है। फिर आप तीस सितंबर तक अगर आपके कोई भी पीछे मान लीजिए आपका नाम जुड़ा था, कोई भी जानकारी गलत था, तो उसमें आप बदलाव भी करा सकते हैं। सितंबर तक डेट है, आप नया नाम अपना ऐड करा सकते हैं, उसमें दी गई जानकारी में कोई भी गलती रह गया है तो उसमें आप बदलाव करा सकते हैं। और जैसे ही आप नाम अपना अपडेट कराएंगे, मान लीजिए आपका कोई भी पैसा पीछे का बकाया होगा, तुरंत तो पैसा आपके खाते में आ जाएगा, क्योंकि खाते में देखिए जिन भी छात्र छात्राओं का पैसा बकाया है, यहाँ पे बताया जा रहा है कि खाते में भेजी पुस्तक खरीदने की राशि, सभी छात्र छात्राओं का जिस भी योजना का पैसा बकाया है उसे बिहार का शिक्षा विभाग खाते में वो पैसा भेज रहा है। अब चलिए बात करते हैं कि कैसे आप पता करेंगे कि आपका नाम मेधा सॉफ्ट में है कि नहीं, और उसके साथ साथ आपका कौन सा अकाउंट नंबर जुड़ा है या कोई भी जानकारी गलत है तो उसमें कैसे आप बदलाव कर पाएंगे कि आपके खाते में जल्द से जल्द पैसा आ जाए। अब यहाँ से ध्यान से एक एक बात क्लियर समझिएगा, तीस तक डेट है तो मैं जैसे बता रहा हूँ वैसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके आप देख सकते हैं कि आपका नाम मेधा सॉफ्ट में नहीं, अगर कोई त्रुटि है तो उसे सुधार कर लेंगे तो आपके खाते में पैसा आना शुरू हो जाएगा। तो ये सभी काम करने के लिए अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन करना है आपको, और गूगल सर्च बॉक्स में आना है और इस चैनल का नाम ऐसे A r Carrier Point आपको टाइप करके सर्च करना है। आपके सामने सर्च रिजल्ट शो होगा, यहाँ पे A R career point dot com last में आपको देखना है और A R career point dot com website पे आपको क्लिक कर देना है। सही आप क्लिक करेंगे आपके सामने A R career point dot com official website open हो जाएगा। यहाँ से भी सभी आप काम कर सकते हैं, यहाँ पे भी लिंक दिया गया है। थोड़ा सा नीचे की तरफ आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, थोड़ा सा इस वेबसाइट पे पहुंच के नीचे की तरफ आपको बढ़ना है। यहाँ पे मिल जाएगा स्कॉलरशिप वाला सेक्शन, और स्कॉलरशिप वाले सेक्शन में आइएगा और दूसरे नंबर पोस्ट में यहाँ पे देख लीजिए लिखा गया ई कल्याण स्कॉलरशिप का पैसा cycle poshak chhatrwriti। सिंपल सा आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करके थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कीजिएगा। सरकारी स्कूल में कक्षा वन से बारहवीं तक के जो भी पैसा मिलता है उसके सभी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगा। मेधा सॉफ्ट में नाम कैसे जुड़ा सकते हैं, किस क्लास में है तो कितना पैसा आपके खाते में आना चाहिए, पूरा जानकारी यहाँ पे दिया गया है। थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे महत्वपूर्ण लिंक मिल जाएगा। मेधा सॉफ्ट में अपना नाम भी देख सकते हैं यहाँ से। या आपको सीधे क्या करना है, पैसा चेक कीजिएगा। पैसा चेक करने से क्या होगा कि आपका मेधा सॉफ्ट में नाम होगा तभी शो करेगा और उसके साथ साथ आपका सभी डिटेल आ जाएगा और ये भी पता चल जाएगा कि पैसा है आपका आया है कि नहीं, और कोई भी डिटेल गलत होगा तो यहाँ से आप सुधार करा सकते हैं। पैसा चेक करने के लिए यहाँ पे जो भी लिंक वन बना है सिंपल से आपको लिंक वन पे क्लिक कर देना। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने नया पेज ओपन होगा। सबसे ऊपर बोला जा रहा है डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कीजिए, वही जिला यहाँ से आप चुनेंगे जिस जिला के अंतर्गत आपका स्कूल पड़ता होगा। उसके बाद जो भी आप यहाँ पे जिला डिस्ट्रिक्ट भरेंगे, यहाँ पे उसमें जो भी ब्लॉक है सभी ब्लॉक आ जाएगा, तो यहाँ से वही ब्लॉक सेलेक्ट कीजिएगा जिस ब्लॉक में आपका स्कूल पड़ता होगा। फिर जो भी ब्लॉक आप सेलेक्ट करेंगे उस ब्लॉक में जितना स्कूल आता है, देखिए यहाँ पे पूरा स्कूल का डिटेल आ जाएगा। तो यहाँ से ध्यान से अपने स्कूल को आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे क्लास, जिस क्लास का पैसा चेक करना चाहते हैं उस क्लास को सिंपल सा यहाँ से देखिए पूरा क्लास वन से ट्वेल्व दिया गया, उस क्लास को यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा।
फिर यहाँ पे सेक्शन को खाली आपको छोड़ देना है और यहाँ पे आपको सही सही अकाउंट नंबर भरना है। जो अकाउंट नंबर आपका मेधा सॉफ्ट में जुड़ा है, जिस अकाउंट नंबर में पैसा आता है उसको भर के यहाँ पे शो बटन पे क्लिक करें। सही है, सभी जानकारी सही सही भर के शो बटन पे क्लिक करके थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका सभी डिटेल यहाँ पे ओपन हो जाएगा कि आपका किस साल एडमिशन हुआ है, किस क्लास का पैसा चेक करेंगे, आपके माता पिता का नाम यहाँ पे आ जाएगा। और कोई भी जानकारी होगा, अगर कोई भी जानकारी गलत है तो तीस सितंबर तक सुधार करा सकते हैं। यहाँ पे I F C code, account number, यहाँ पे किस कौन सा कैटेगरी है, इस योजना का आपका पैसा आया है, यहाँ पे देख लीजिए सही छात्र छात्रा का साइकिल योजना का पैसा आ चुका है तो पेमेंट डन है, स्कॉलरशिप का भी पैसा आ गया, किशोरी स्वास्थ्य का भी आ गया, मुख्यमंत्री बालक का पोशाक योजना का भी पैसा आ गया है। तो इस तरह आपका पेमेंट डन शो होगा या पेंडिंग दिखाएगा तो समझिए कुछ दिन में आपका पैसा आ जाएगा। यहाँ से मान लीजिए आपका जानकारी गलत बता रहा है, आपको पता नहीं है कौन सा अकाउंट नंबर जुड़ा, आपका नाम मेधा सॉफ्ट में है कि नहीं, तो मेधा सॉफ्ट में भी अपना नाम देख सकते हैं। पीछे मैं सिखा चुका हूँ, यहाँ से लिंक वन लिंक दो से कैसे नाम देखना है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स वीडियो का लिंक दे दूंगा, वहां से देख लीजिएगा कि मेधा सॉफ्ट में आप कैसे अपना नाम देख सकते हैं, कौन सा खाता नंबर आपका जुड़ा है, कौन सा आधार कार्ड नंबर जुड़ा है, कोई गलती तो नहीं है। तो ये नाम आप मैं देखना पहले आपको बता चुका हूँ, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ, वहां से देख लीजिएगा। अगर इसमें कहीं पर भी आपका नाम शो नहीं कर रहा है तब आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना और यहाँ पे बैंक अकाउंट रिजेक्टेड लिस्ट है तो यहाँ पे भी अपना नाम देख लीजिएगा। अगर मान लीजिए इस लिस्ट में आपका नाम है तो आपका तीस तक डेट आया, अपने स्कूल कॉलेज में संपर्क करेंगे और तीस सितंबर तक आप नया नाम जुड़वा सकते हैं, पुराने नाम को हटवा सकते हैं। उसके साथ साथ कोई भी उसमें सुधार कराना हो तो अपने स्कूल कॉलेज में संपर्क करके तीस सितंबर तक आप काम कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर आज की इस वीडियो की सारांश हम लोग समझ रहे हैं तो शिक्षा विभाग की तरफ से आज एक आपके पैसा को लेकर काफी महत्वपूर्ण अपडेट जारी किया गया है। उसमें बताया गया कि पहले जो हाजिरी अर्थात की उपस्थिति आपका अटेंडेंस का जो अनिवार्यता था पचहत्तर परसेंट कर दिया गया था शिक्षा विभाग की तरफ से, उसे फिर से लागू कर दिया गया है। अर्थात कि अगर आपकी उपस्थिति कक्षा में पचहत्तर परसेंट है तभी आप साइकिल, पोशाक, छात्रवृत्ति, प्रोत्साहन राशि या किसी भी तरह के अन्य योजना का लाभ ले पाएंगे जो भी आपको क्लास वन से ट्वेल्व तक मिलता है। और उसके साथ साथ ये अपडेट में जारी करके बताया गया कि तीस सितंबर तक अगर उसमें कोई भी त्रुटि है तो उसमें सुधार करा सकते हैं, जिससे कि आपके खाते में पैसा आ जाए। और काफी छात्र छात्राओं का जो पैसा बकाया था उसे भी भेज दिया गया है। और उसके साथ साथ नया नाम जोड़ना हो या पीछे के नाम में स्कूल कॉलेज को निर्देश दिया गया है कि जिनका नाम स्कूल से कट चुका है उनका नाम हटाना हो या जिनका नया एडमिशन हुआ है उनको अपडेट करना है, या किसी भी छात्र छात्रा के कोई भी जानकारी में गलत है जैसे अकाउंट नंबर रिजेक्ट हुआ है या नाम में कुछ भी गलत है तो उसे भी सुधार करने का डेट दिया गया तीस सितंबर तक। तो आपको क्या करना है, A R career point dot com website पर आइए, स्कॉलरशिप वाले सेक्शन में आकर यहाँ से सभी जानकारी अपना वेरीफाई कर लीजिए। अगर सभी जानकारी सही है तो आपको निश्चिंत रहना, आपके खाते में स्वतः पैसा आता रहेगा। और कोई भी जानकारी गलत है, आपका नाम नहीं शो करे तो तीस सितंबर से पहले अपने स्कूल कॉलेज में जाकर आप सुधार करा सकते हैं। तब तक के लिए यहाँ पे आके एक एक जानकारी आप चेक कर सकते हैं। उसके साथ साथ अपना पैसा भी यहाँ पे देख सकते हैं जैसे मैंने बताया वैसे, तो यहाँ से आकर जरूर चेक कर लीजिएगा। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।